कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वतर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचन तो यह सारा बूर्चड खाना इस काड़न बनवा रहा है यहां पर अपने स्वारत के लिए एक लाख नित खाता है सवा लाख जीव उत्पन करता है मनुस डेली इसका रूटीन है इसका ऐसा नियम है तो इससे हम बच सकते हैं कबीर परमिस्वर की सरनमा आने के बाद फिर इसके इसकी फर्द से हम बाहर हो जाते हैं इसकी रेंज से बाहर हो जाते हैं फिर यह उन बगतों के निकट नहीं आ सकता जो कबीर परमिस्वर की सरनमा इस दास के मादम से आ जाते हैं और मरियादा में रहते हैं कहते हैं जब लग हनसा हमरी आना काल लगै नहीं तेरा बहना जब लग हनसा मेरी मरियादा में रहेगा काल तेरा कोई अटेक मेरे बच्चों पर नहीं हो सकता मरियादा तोड़ देते हैं जिस कारण से दुख पाते है कबीर परमेश्वर कहते है अनन्त कोटबा जी जहां हम रचे सकल बरमंड और कहे कबीर मैं क्या करूँ यो काल करे जी यो खंडे परमात्मा कबीर जी कहते है कि मैंने अनन्त करोड बरमंडों की रचना कर रखिये ऐसे समर्थ हैं हम और मैं क्या करूँ ये काल मेरे बच्चों को मुझसे खंड कर लेता है इनका नाम तुड़वा देता है फिर इन पर अटेक कर देता है जिस कारण से ये मार खा जाते है परमात्मा कहते हैं जैसे मातागर बकूं राख यतन बना और ठेस लगता है च्छन हो है तेरी ऐसे बगती जा इस नाम को लेने के बाद ये समझे लेना आपकी आत्मा में बगती शटार्ट होगी अब बीज पड़ गया जैसे मातागर बकूं जैसे किसी बहन को गरब रहा हो तो फिर वो रात्री में या दिन में कितनी सचेत रहती है रात को कर्वट लेते समय भी ये सोचती है ये भगवान कहीं मेरे बच्चे कर दाब ना पढ़ जा दबाव ना आ जा सुबह भी चलती फिरती है काम करती है कहीं उचे निचे पर पैर ना रख्या जा मेरा बच्चा खराब हो जा तो कहते हैं जैसे माता अगर वकूं राख है यतन बना और ठेस लगए जटका लग जावज तो अक्सीन हो जावज ऐसे बगती जा तो मरियादा के इंद रहना आपका अतियनिवारिये है मरियादा कितनी कंपलसरी है और क्यों बताई है बगवान ने जैसे हम कथा सुनते आए हैं कि एक बार लक्समन ने सीता जी के कुटिया के चैरों और रेखा खेश दी थी और कहा था कि हम जा रहे हैं मरियादा को खोजने के लिए आप इसे बाहर मताना इसके अंदर कोई नहीं आ सकेगा उसी समय रावन का उदेशे था उसको उठाने के लिए सब उसने ये सडियन तरफा था रावन जब आया साधू रूप बनाकर विक्सा लेने के लिए तो उस रेखा के निकटाते रावन को एकदम इतनी लप्ट लगिया आगनी की दस कदम दूर जाके खड़ा हो गया बहुत सपीड से और सीता से कहा के माई साधू संतों को साथ ऐसा नहीं करना चाहिए और विक्सा देनी है तो भार आ कर दे जीजिए नहीं तो तुझे ये हो जा गर वो जा उसने सोची के साधू संत है क्या फरक पड़ता है विक्सा लेर अभी दे कर वापस आ जाती हो उसने रेखा उलंग कर रावन के विक्सा देनी चाही थी तो वही से बादू पकड़ ली उठा ले गया और पटक दी वाँ लंका के अंदर नो लखा बाग में अब उसको तो जरा सी लगी क्या फरक पड़े है वो बोड़ी बूचते है जो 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 कहा कि इस्तवार मत जाएए ना तरी ब्रान माटी हो जाएगी गिल्ला मारी करावगी और वह एकर दिया वही काम करके धर दिया करोड़ों आदमी मारे गए उस सीता को छुटवाने के लिए जरासी बात और उसके अंदर पड़ी रहती तो उसको क्या विजली गरती दक्ये खाग चला जाता रावण तो पुनात्मा रावण समझो काल है और मर्यादा ये लक्षमन रेखा समझो जो नियम बताएगे आपको फिर ये निकट निया सकता काल डरै करतार से जै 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 जगदी से ये जोरा जोड़ी जाड़ता पगरजडार सी से परमात्मा कहते है के काल जो पीस है पीसना जोरा है पनिहारे ये दो असल मजदूर है मेरे सत्गूरू के दरबार के जब तक आप परमात्मा के मर्यादा में रहोगे या मौत निकट नहीं आ सकती आपके ना आपके बच्चों के जो मर्यादा में बग्ती कर रहे है और कहते हैं यो काल ड्रै करतार से करतार कौन कबीर सिर्जिनहार है अनंत कोट बरमांड का एक रतीनी भार और सत्गूरू पुरूस कबीर है ये कुल के सिर्जिनहार यो काल ड्रै करतारते हैं और जै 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 जगदी से और ये जोरा ये मौत कहते हैं जोड़ी जाड़ता परमात्मा के जूत्य जाड़ता है जाड़ती है मर्चू और उस धूल को अपने माथे से लगाती है और कहती है आपके आग्या बना मैं किसी को कुछ नहीं कर सकती और परमात्मा कहते है काल जो पीश से पीशना ये इसका नोकर समझो परमात्मा का यहां का 21 ब्रमार्ण का स्वामी ब्रहम और जोरा है पनीहार यह मौत इसका पानी भरती है प्रमात्मा कबीर जी का तो ऐसे समर्शती की आपको सरन प्राप्त हुई है लेकिन अपनी नाला की और गलती से हम बगवान को ट्याग कर काल के पाले में पहुँच जाते हैं काल के अखाडे में तो वहां तो बकला उतरेगा फिर वहां क्या मिलना था अब परसंग दो चल रहा है कि जब तक हम परमात्मा की सरन में रहेंगे इस काल का अटेक आप पर नहीं हो सकता